इंदौर में सोशल मीडिया पर नशे में धुत एक महिला का वीडियो तेजी से वायरल होने के बाद जिला प्रशासन हरकत में आया। महिला बाल विकास की टीम को जब इसकी जानकारी लगी तो विभाग की टीम तुरंत राव स्थित शराब की दुकान के बाहर पहुँची और पुलिस की मदद से महिला को उसके दो बच्चों को उनके घर पहुँचाया। देखिए ये रिपोर्ट। प्रदेश में महिलाओं के साथ हो रही घटनाओं पर अंकुश लगाने के लिए प्रदेश सरकार हर संभव प्रयास करते नजर आ रही है। वहीं इंदौर जिला प्रशासन भी महिलाओं और नाबालिग बच्चों को लेकर काफी सतर्कता बरते हुए है। इंदौर शहर में रात के अंधेरे में असामाजिक तत्वों से निपटने के लिए जिला प्रशासन देर रात तक खुले रहने वाले बार और पबों पर कार्रवाई भी करता है। शुक्रवार देर रात महिला बाल विकास की टीम को सूचना मिली कि एक महिला अपने दो बच्चों के साथ राव स्थित शराब की दुकान के बाहर नशे की हालत में अचेत पड़ी हुई है। मामले की गंभीरता को देखते हुए टीम तुरंत मौके पर पहुँची और नशे में धुत पड़ी महिला है, जिसके साथ दो छोटे बच्चे भी थे। पुलिस की मदद से तीनों को रेस्क्यू कर उनके घर तक पहुँचाया गया। महिला बाल विकास अधिकारी रामनिवास बुधौलिया ने बताया कि महिला और बच्चों की जानकारी मिलते ही टीम को मौके पर भेजा गया, जहाँ महिला और बच्चों को सकुशल उनके परिवार तक पहुँचाया गया।
इंदौर जिले में बाल भिक्षावृत्ति और श्रम बाल श्रम के उन्मूलन के लिए जो समितियाँ गठित हैं, उनको सूचना मिली थी कि कल पीथमपुर चौराहे के पास में और ये जो वाइन शॉप है वहाँ के बाहर कोई महिला है जिसके साथ एक आठ से दस साल की बच्ची है और एक छोटी बच्ची उसकी गोद में है और शायद उसने नशा कर रखा है ऐसा मालूम पड़ता है और काफ़ी भीड़ जमा है और वो असुरक्षित महसूस कर रही है। तो उसके लिए हमारे दल के जो सीडीपीओ हैं मिश्रा जी, उन्होंने तत्काल वहाँ पहुंचकर और पुलिस विभाग के साथ समन्वय करके उस महिला को रेस्क्यू किया और महिला और, और उनके साथ में जो दो बालिकाएँ थी उन दोनों बालिकाओं को सकुशल उनके पीथमपुर के पास में कोई गाँव है वहाँ पर उनको सकुशल भेज दिया है। तो विभाग लगातार कोशिश करता है कि ऐसी घटनाएँ ना हो और तत्काल उन्हें रोकने के लिए कार्रवाई करता है।
महिला ने बताया कि पति से किसी बात पर झगड़ा हो जाने के बाद वो नाराज होकर बच्चों के साथ घर से चली गई थी। वहीं महिला बाल विकास की टीम की सतर्कता से महिला और बच्चों को समय रहते उनके घर पहुंचाया गया। Bureau report, MP news, Indore.